जब आप किसी काम को बड़े शिद्दत के साथ करना चाहते हैं तो पूरी कायनात आपको उस काम को पूरा करवाने में लग जाती है। मैं bharat sahani, एक कहावत है, one nail drives out another, कांटा ही कांटे को निकालता है। आज हम लोग it का प्रयोग पढ़ेंगे। दरअसल इट के प्रयोग में थोड़ा कंफ्यूजन आ जाता है कि हम it का प्रयोग यहाँ यह के लिए it का प्रयोग करें कि यह के लिए दिस का प्रयोग करें, तो आज आपका ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। ठीक है, पहला चीज। दूसरा चीज, समझ में नहीं आता है कि it का प्रयोग कहाँ करें, देयर का प्रयोग कहाँ करें, तो ये भी कंफ्यूजन आपका दूर हो जाने वाला है। ठीक है, अब देखते हैं it का प्रयोग कहाँ कहाँ कैसे कैसे किया जाता है। जो इट होता है वह प्रोनाउन के रूप में यूज किया जाता है। इट का अर्थ वह भी होता है, इट का अर्थ यह भी होता है, और प्रोनाउन में पर्सनल प्रोनाउन के रूप में प्रयोग किया जाता है और सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में नॉमिनेटिव केस और ऑब्जेक्टिव केस दोनों में प्रयोग किया जाता है सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में। ठीक है, इट का जो दूसरा फॉर्म होता है इट्स, यह पजेसिव एडजेक्टिव के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब जो इट होता है, जो सबसे बड़ा यूज हम लोग इट का देखेंगे, इट का प्रयोग किया जाता है कब? जब समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम, प्राकृतिक घटना, ह्यूमन बॉडीज नेम और छोटे-मोटे जानवरों का नाम हो और उस वाक्य में कर्ता गायब हो। ठीक है, तो ये पहला सिस्टम आप याद कर लीजिए कि इट का प्रयोग हम कब करते हैं, तो जब कर्ता का अभाव हो और उस वाक्य में समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम इत्यादि का वर्णन हो। देख लीजिए, आज इट का कंफ्यूजन आप दूर कर लीजिए। देखिए, वह राम है, हम कहेंगे कि कौन राम है, तो सब्जेक्ट मिल गया वह। तो जब सब्जेक्ट आपको मिल जाए तो ऐसे पोजीशन में फिर आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि हम यहाँ इट लगाएं कि देयर लगाएं, नहीं, आप वहाँ जो सब्जेक्ट मिला उसकी अंग्रेजी आप लिख दीजिए ही। ठीक है, पुल्लिंग के लिए ही और स्त्रीलिंग के लिए सी और निर्जीव के लिए दैट का प्रयोग कर दीजिए। अब है का अंग्रेजी इज और राम का अंग्रेजी राम, ये तो क्लियर हो गया। यहाँ ना इट का प्रयोग करना है, द देयर का प्रयोग करना है, ना तो दिस का प्रयोग करना है। यह देखिए, यह राम है। अब यही समझ में नहीं आता है कि यहाँ दिस का प्रयोग किया जाए कि इट का प्रयोग किया जाए। अब यहाँ तो इज हो जाएगा, इज राम, तो अब यही कंफ्यूजन आप दूर कर लीजिए। यह राम है, ठीक है, यह राम है, तो जब यह आप दिस लगाएंगे तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है। डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है संकेतवाचक। हम कहेंगे वह राम है, दिखा रहे हैं, तो डेमोन्स्ट्रेटिव दैट लगेगा। यह राम है जो यहाँ खड़ा है, तो डेमोन्स्ट्रेटिव का प्रयोग होगा, यानी कि दिस का प्रयोग होगा, यहाँ it का प्रयोग नहीं होगा। वैसे मॉडर्न english में लोग प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन अगर आप ग्रामेटिकली देखेंगे तो यहाँ दिस का प्रयोग होना चाहिए, क्योंकि आप कह रहे हैं कि यह राम है। जब आप संकेत कर रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव कर रहे हैं, तो वहाँ आपको दिस का ही प्रयोग करना है। अब देखिए राम है, ठीक है, अब यहाँ जो राम है तो यहाँ यह तो है नहीं, तो यह की अंग्रेजी इट लगाने की जरूरत ही नहीं है, दिस लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह है नहीं तो दिस लगेगा नहीं। लेकिन अगर हम केवल लिख दें राम इज, तो ये सेंटेंस बिल्कुल गलत हो जाएगा। ऐसे में आपको यहाँ देयर का प्रयोग करना पड़ेगा। अब देयर का प्रयोग क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि संज्ञा सहायक क्रिया से बिल्कुल सटी हुई है और उस सेंटेंस में सब्जेक्ट इंडिफिनिट है, अनिश्चित है, सब्जेक्ट का अभाव है, तो आप कह सकते हैं देयर इज राम। ठीक है, अगर आपको कहीं मिल जाता है इट इज राम, तो भी मान के चलिए कि मॉडर्न english में यूज हो गया, लेकिन यहाँ आप how to write correct English सीख रहे हैं। सोमवार है, अब सोमवार है, कौन सोमवार है पता नहीं चल रहा है कौन सोमवार है, तो ऐसे में सब्जेक्ट आप क्या लिखेंगे? सब्जेक्ट देखिए, जब सब्जेक्ट का अभाव होता है तो उस स्थिति में आप दो वर्ड देयर या इट का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन कंफ्यूजन हो जाता है कि हम इट का प्रयोग करें कि देयर का प्रयोग करें। अब यहाँ देखिए सोमवार है, कौन सोमवार है सब्जेक्ट नहीं पता चला, तो देयर का प्रयोग आप नहीं कर सकते, क्योंकि उसका रूल और इट का रूल आप दोनों पढ़ लीजिए। देयर का रूल से कहता है कि जब संज्ञा सहायक क्रिया से सटा हुआ हो और उस वाक्य में कर्ता का अभाव हो, तो संज्ञा तो है सोमवार, सहायक क्रिया से सटा हुआ भी है, लेकिन इट का नियम क्या कहता है कि इट जो प्रयोग किया जाता है उस वाक्य में सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है जब समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम ये सब दिया है, तो ऐसे में इट का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ इट का प्रयोग अप्रोप्रिएट रहेगा। ठीक है, तो इट इज मंडे, It is Monday. यहाँ क्यों इट का प्रयोग किया गया ये मैंने बता दिया। आज अब जो है आपको दिस और इट में फर्क पता चल गया होगा। थोड़ा सा हम लोग और देख लेते हैं। देखिए यहाँ मैं आपको दिस और इट के प्रयोग में फर्क बता रहा हूँ। दिस और इट के प्रयोग में सही तरीका बता रहा हूँ कि कब इट का प्रयोग होगा, कब दिस का प्रयोग होगा। यह एक गाय है, जैसे कोई व्यक्ति कह रहा है उससे कि यह एक गाय है, तो जब दिखा रहा है उसे, संकेत कर रहा है, संकेतवाचक हो रहा है, तो डेमोन्स्ट्रेटिव होगा, यानी कि यहाँ दिस का प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, दिस इज ए काउ. ठीक है, अब गाय एक जानवर होती है, कौन जानवर होती है? गाय। तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, आप द काउ लिख दिए, the cow is an animal. ठीक है, अब देखिए यह दूध देती है, यह का प्रयोग किसके लिए किया गया है? गाय के लिए किया गया है। पर्सनल, पर्सनल गाय के बारे में बताया जा रहा है, तो पर्सनल प्रोनाउन हो गया। तो जब पर्सनल प्रोनाउन हो गया तो इट का प्रयोग होगा, तो हो जाएगा it gives, it gives milk. ठीक है, अब आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा दिस और इट का। अब हम सही यूज देख लेते हैं इट का। तो इट का प्रयोग कब किया जाता है, कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, ये हम लोग देखेंगे। चलिए आज दिस और इट का कंफ्यूजन खत्म कर देते हैं। यह मेरे भाई का घर है। कौन घर है भाई? यही वाला, तो यह मेरे भाई का घर है। तो जब आप संकेत कर रहे हैं तो दिस का प्रयोग कीजिए, बात खत्म हो गई। यानी कि हो जाएगा this is, this is my brothers, brothers apostrophe S लगा देंगे तो हो जाएगा काकी के ब्रदर्स हाउस। कंफ्यूजन दूर। यह मेरा हाथ है। अब जो पार्ट ऑफ बॉडी होता है, देखिए इसमें लिखा गया है पार्ट ऑफ बॉडी जो होता है, ऐसे में हम इट का प्रयोग करेंगे अगर यह रहेगा तो। तो it is my, it is my hand. ठीक, अब आज सोमवार है, कौन सोमवार है? तो पता चला आज सोमवार है, तो आप कह सकते हैं टुडे इज मंडे। बट जब दिन रहे, वर्ष रहे, महीना रहे, ऋतु रहे, मौसम रहे, प्राकृतिक घटना रहे, ह्यूमन बॉडी का पार्ट रहे, और छोटे जानवरों का वर्णन रहे, छोटे जानवरों का जिक्र रहे, तो ऐसे में अगर यह नहीं है तो भी आपको सब्जेक्ट के रूप में इट लगाना ही है। जैसे देखिए आज सोमवार है तो आपको लिखना पड़ेगा it is Monday, it is Monday, और आज का हो जाएगा टुडे। क्यों टुडे को हम बाद में लिख रहे हैं, ये एडवर्ब है इसलिए ऐसा किया जा रहा है कि इसे बाद में लिखा जा रहा है। कल मंगलवार होगा, मंगलवार है ना, दिन का नाम है ना, दिन का जिक्र है, तो आप इट का प्रयोग करेंगे चाहे यह रहे या न रहे, सब्जेक्ट के रूप में आपको इट लगाना ही होगा। तो इट विल, विल माने गा गे गी, और हो का बी, और मंगलवार का ट्यूसडे। अब कल, कल मंगलवार होगा यानी कि आने वाला कल है, तो हो जाएगा टुमारो, टुमारो। कल रविवार था, रविवार नाम है ना, तो हो जाएगा it was, it was Sunday, it was Sunday. और कल था जो बीत गया, तो बीता होगा कल का होता है यस्टरडे, यस्टरडे। ठीक है, देखिए जनवरी का महीना था, तो कौन महीना था, जनवरी मिल रहा है, लेकिन सब्जेक्ट के रूप में आपको यहाँ इट का प्रयोग करना पड़ेगा। क्यों? समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम के लिए सब्जेक्ट के रूप में हम इट का प्रयोग करते हैं। तो इट अब था का was month, it was month of January, it was month of January. पांचवा वर्ष था, वर्ष, समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम, ऐसे में हम सबसे पहले इट का प्रयोग करेंगे सब्जेक्ट के रूप में। अब था का अंग्रेजी वाज, पांचवा वर्ष का मतलब हो गया फिफ्थ, फिफ्थ ईयर। ठीक है, यह एक बिल्ली है। अब देखिए जब यह आ गया तो यह का अंग्रेजी आपको इट लगाना ही लगाना है, बात समझ रहे हैं ना। और इट क्यों लगाएंगे, क्योंकि यह जानवर है, तो समय, वर्ष, दिन, महीना, ऋतु, मौसम, इनके लिए तो सब्जेक्ट के रूप में इट लगाया ही जाता है, लेकिन बॉडी पार्ट में और छोटे मोटे जानवर अगर दिया है और उसमें यह है तो यह की अंग्रेजी आपको इट का ही प्रयोग करना है, यानी कि इट इज ए कैट। ठीक है, गर्मी का दिन था, देखिए गर्मी का दिन था, यहाँ यह का कोई यूज नहीं है, लेकिन चूंकि ये सीजन है, ऋतु है, इसलिए हमें सबसे पहले इट का प्रयोग करना पड़ेगा और वाज था का वाज प्रयोग करना पड़ेगा। It was day of, day of summer, it was day of summer, या आप कह सकते हैं it was summer day. ठीक है, अब देखिए दूसरा साल था, साल समय वर्ष दिन महीना ऋतु मौसम, तो it was second, it was second year, it was second year. अब देखिए चार बजे हैं या बजा है, सवा चार बजा है या बजे हैं, साढ़े चार बजा है या बजे हैं, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में हम यहाँ it का प्रयोग करेंगे, क्योंकि समय है ना, तो समय के लिए भी सब्जेक्ट के रूप में it का प्रयोग हमें करना है, चाहे यह आए या न आए। तो it is, आप लिख सकते हैं four o'clock, it is four o'clock, या केवल लिख सकते हैं it is four, केवल फोर लिख सकते हैं ओ क्लॉक, लेकिन फोर लिखेंगे तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा एफ ओ यू आर, ठीक है, वर्ड में लिखना पड़ेगा। सवा चार बजा है। अब देखिए जो सवा चार बजता है इसको हम लोग थोड़ा घड़ी के माध्यम से समझ लेते हैं, कब सवा चार, साढ़े चार, पौने चार, पौने पाँच, ये लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए चार बजा है या चार बजे हैं, तो ये समय है ना, तो समय के लिए सब्जेक्ट के रूप में it का प्रयोग करना पड़ेगा। अब बजा है it is four o'clock, या कह सकते हैं it is four, कोई दिक्कत नहीं है। अब सवा चार बजा है तो जो सवा चार बजता है घड़ी में, तो मान के चलिए कि ये चार पर घड़ी है और मिनट वाली जो है इतना आ गई है बारह से आगे, तो जब ये पंद्रह मिनट आगे आ गई है यानी कि चार से पंद्रह मिनट बीत गया है, तो ऐसे में हम इसको क्वार्टर कह देंगे, क्वार्टर। अब क्वार्टर का मतलब क्या हो गया कि जब किसी भी पार्ट का चार भाग आप करेंगे तो एक पार्ट जो होता है वह क्वार्टर बोला जाता है, और जो आधा भाग होता है हाफ बोला जाता है। ठीक है, तो ये क्वार्टर हो गया और ये पूरा अगर लेंगे तो ये पास्ट हो गया, यानी सॉरी क्वार्टर लेंगे तो जब चार भाग करेंगे तो ये क्वार्टर हो गया, और जब ये दोनों मिला देंगे तो इसका पूरे का आधा हो गया तो हाफ हो जाएगा। ठीक है, तो सवा चार बजा है तो चार बज करके पंद्रह मिनट हो गया है ना, यानी कि साठ मिनट का चौथा भाग हो गया है, तो उसको हम क्वार्टर बोलेंगे। अब चूंकि ये चार बजकर पंद्रह मिनट बीत गया है इसलिए हम पास्ट बोलेंगे, यानी कि घड़ी में जब ज़्यादा हो गया हो, चार से पंद्रह मिनट अधिक हो गया हो तो पास्ट लगा देंगे, चार से आधा घंटा ज़्यादा हो गया है तो पास्ट लगा देंगे, चार से चार बज के पाँच मिनट हो गया है तो पास्ट लगा देंगे, चार बज के तीन मिनट हो गया है तो भी पास्ट लगाएंगे, यानी कि जो बीत गया होगा वहाँ पास्ट लगाएंगे। तो क्वार्टर पास्ट चार बजा है ना, तो Quarter past four, sorry, देखिए जब सवा बज जाए, साढ़े बज जाए, तो ऐसे में समय है ना, तो समय के लिए हम इट का प्रयोग करेंगे। It is quarter, it is quarter past, चूंकि बीत गया है तो पास्ट लगाया जाएगा। It is quarter past four o'clock, या आप लिख सकते हैं केवल फोर, फोर ओ क्लॉक की जगह केवल फोर भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब साढ़े चार बजा है तो जो साढ़े चार बजा है वह चार बजकर के तीस मिनट हो गया है, यानी कि पूरे साठ मिनट में आधा बीत गया है तो हाफ हो गया। तो यहाँ भी हम इट का प्रयोग करेंगे, इट इज हाफ लिखेंगे इसे, इट इज हाफ पास्ट, ये बीत गया है इसलिए पास्ट लिखेंगे। It is half past four o'clock. ध्यान दीजिएगा, जब आप ओ लिखेंगे तो यहाँ कामा दे देंगे, या इसके जगह आप लिख सकते हैं केवल फोर, ठीक है। अब पौने चार बजा है, यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जब उस बजने में, चाहे जो भी बज रहा हो, चार बज रहा हो, पाँच बज रहा हो, छः बज रहा हो, तो उस बजने में जितना कम है, तो जहां हम पास्ट लगा रहे थे अधिक के लिए तो कम रहेगा तो हम वहां टू लगा देंगे। जैसे देखिए पौने चार बजा है ना, तो इट का प्रयोग तो सबसे पहले आप करेंगे ही करेंगे, इट इज। अब पौने चार, पौने चार का मतलब ये हो गया कि चार बजने में पंद्रह मिनट कम है, और जो वह पंद्रह मिनट है वह एक घंटे का चौथा भाग है, तो चौथा भाग का मतलब हो गया quarter. It is quarter to. अब यहाँ देखिए कम है ना तो टू लगा देंगे, चार बजने में पंद्रह मिनट कम है तो टू लगा देंगे। It is quarter to four o'clock, four o'clock, ठीक है। या आप चाहें तो केवल यहाँ फोर लिख सकते हैं। अब देखिए चार बजकर के दस मिनट हुआ है, अब फिर चार बज के दस मिनट अधिक हो रहा है, तो जो अधिक हो रहा है तो ऐसे में हम पास्ट का प्रयोग करेंगे, यानी कि इट इज दस मिनट है ना, इट इज टेन। अब देखिए जब पाँच के गुणज में रहता है तो मिनट्स लिखने की जरूरत नहीं है, इट इज टेन पास्ट। ये चीजें समझ में नहीं आ रही है तो अभी और देख लीजिएगा। It is ten past four o'clock, it is ten past four o'clock. थोड़ा सा और देखिए, यहां ध्यान से समझिए, चार बजकर तीन मिनट हुआ है तो जो तीन मिनट है वह चार बजकर के बढ़ गया है, यानी कि तीन मिनट अधिक हो गया, तो ऐसे में पास्ट का यूज करेंगे। लेकिन ये समय है इसलिए सबसे पहले हम इट का प्रयोग करेंगे। इट इज तीन मिनट ना तो हो जाएगा three minutes, it is three minutes बीत गया है ना, ज्यादा है ना, तो पास्ट का प्रयोग करेंगे। It is three minutes past four o'clock, ठीक, फोर ओ क्लॉक, ठीक। चार बजने में तीन मिनट कम है। अब यही ध्यान देना है, अगर इन दोनों सेंटेंसों को आपने समझ लिया तो फिर सवा चार बजा है, चार बज के दस मिनट हुआ है, चार बज के बारह मिनट हुआ है, चार बज के तीस मिनट हुआ है, या चार बजने में दो मिनट कम है, एक मिनट कम है, दस मिनट कम है, सारा आप सॉल्व कर लेंगे। तो चार बजने में तीन मिनट कम है तो it is का प्रयोग तो हम करेंगे ही करेंगे। It is, अब देखिए तीन मिनट कम है ना, तो it is three minutes, ध्यान दीजिएगा, three minutes, it is three minutes. अब यहाँ कम है ना, यहाँ कम है ना, तो टू हम प्रयोग करेंगे, अगर ज़्यादा रहेगा तो यही पास्ट प्रयोग करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर ज़्यादा रहेगा तो पास्ट प्रयोग करेंगे और कम रहेगा तो टू प्रयोग करेंगे। तो it is three minutes to four o'clock, ठीक है। आप फोर ओ क्लॉक की जगह आप चाहें तो केवल फोर लिख सकते हैं, एफ ओ यू आर, ठीक है, या करके आप ये लिख सकते हैं। दूसरा देखते हैं it का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। थोड़ा सा हम लोग दूसरा पहलू ले रहे हैं, it का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। जब किसी वाक्य में मुख्य क्रिया तो हो लेकिन कर्ता गायब हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि वह सेंटेंस होता है, उसमें क्रिया का होना होता है, लेकिन जो करने वाला होता है वह नहीं रहता है। जैसे मान के चलिए कि कार्य किया जा रहा है, कार्य किया तो जा रहा है लेकिन कौन कर रहा है ये पता नहीं है। मिठाई बांटी जा रही थी तो मिठाई बांटी जा रही थी लेकिन कौन बांट रहा था ये पता नहीं चला। तो जब सब्जेक्ट क्लियर ना हो, वैग्यू हो, नॉट क्लियर्ड हो, तो ऐसे में भी मुख्य क्रिया हो तो ऐसे में भी हम it का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में करते हैं। खास करके ऐसे सेंटेंस पैसिव वॉइस में आते हैं, तो जब पैसिव वॉइस आप पढ़ेंगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा, लेकिन तब तक आप जानिए कि it का प्रयोग यहाँ भी किया जाता है। एक गीत गाया जा रहा था, क्या गाया जा रहा था? तो एक गीत, ये तो पता चल गया, लेकिन कौन गा रहा था ये पता नहीं चला। तो कौन गा रहा था ये पहले होना चाहिए था, तो कौन ही गायब है, तो ऐसे में हम it का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो it was being, यहाँ बीइंग क्यों लगाया जा रहा है, ये पैसिव वॉइस का रूल है। It was being, और जब भी पैसिव वॉइस में बनाया जाता है सेंटेंस तो ऐसे में वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाया जाता है। तो सिंग का सिंग संग संग हो जाता है। It is being, sorry, it was being sung a song, ठीक है। कार्य किया जा रहा था, वह कार्य किया जा रहा था, कौन कर रहा था पता नहीं। तो जब ये नहीं पता कौन किया कर रहा था तो ऐसे में हम it का प्रयोग करेंगे। तो it was being करना किया जा रहा था यानी कि करना, तो करना का थर्ड फॉर्म हो जाएगा done. It was being done the work. देखिए आप इसमें ऐसे भी कर सकते हैं, the work was being done यानी कि काम किया जा रहा था, लेकिन सही जो तरीका है ऐसे में इट का प्रयोग होना चाहिए। मिठाई बांटा जा रहा था, कौन बांट रहा था पता नहीं चला, तो सब्जेक्ट के रूप में इट, इट वाज बीइंग। अब बांटना का होता है डिवाइड, तो ये थर्ड फॉर्म हो जाएगा divided. It was being divided sweets. Sweets, मुंह में पानी नहीं ना आ रहा है। वर्षा हो रही थी, देखिए जो रेन है, थंडर है, रेन माने वर्षा होना, थंडर माने गड़गड़ाना या ठनका ठनकना, ब्लो माने हवा बहना, स्नो माने बर्फ गिरना, वर्क माने काम करना, इन सबों के साथ अक्सर इट का ही प्रयोग किया जाता है। ये तो थोड़ा एक्सेप्शन है अपवाद के रूप में, लेकिन इन सब वर्ब के साथ, दरअसल ये वर्ब भी हैं और नाउन भी हैं, तो इन दोनों के, इन सब के साथ इट का प्रयोग किया जाता है। तो इट वाज रेनिंग, यही मैं कहा आपसे, जो रेन है यह नाउन और वर्ब दोनों का काम करता है, इसलिए इसके लिए सब्जेक्ट के रूप में हम इट का प्रयोग करते हैं। शिमला में बर्फ गिरता है तो इट, अब देखिए स्नो आपने कर दिया तो ये इट हमेशा सिंगुलर होता है, ठीक है, सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, तो इट स्नोज, बर्फ गिरता है इन शिमला, इन शिमला। इट के प्रयोग ही के रूप में ही देख लीजिए, जैसे मैं ही नाराज था, तो मैं ही अगर ऐसा आता है, मैं ही अगर ही आता है तो आप इट का प्रयोग करेंगे इट इज। इट चूंकि सिंगुलर है इसके साथ इज ही लगेगा, ठीक है। इट इज आई, कहीं कहीं आप देखे होंगे गाड़ियों पर इट इज मी लिखा रहता है, वो बिल्कुल गलत होता है। अब देखिए यहाँ लगेगा हु, अब देखिए आई के अनुसार था कि अंग्रेजी was, it is I who was angry, who was angry, ठीक है, समझ में आ रहा है ना कि ही का प्रयोग कैसे करते हैं। अब देखिए दूसरा देखिए, राजू ही घड़ी चुराया था, तो हो जाएगा इट इज राजू हु, अब चुराया था ना तो had, past perfect, who had stolen, who had stolen the watch.
ठीक है, अंग्रेजी पढ़ना आसान है। दूसरा देखिए, जब हिंदी वाक्य में ऑब्जेक्ट यानी कि कर्म और एडजेक्टिव यानी कि विशेषण के बाद सब्जेक्ट का प्रयोग हुआ हो तो ऐसे में हम इट का प्रयोग करते हैं। अब देखिए कैसे, अंग्रेजी पढ़ना आसान है, हम कहेंगे कौन आसान है, तो आप कहेंगे कि पढ़ना आसान है, अंग्रेजी नहीं पढ़ना आसान है। तो सब्जेक्ट आपको मिल गया पढ़ना, ठीक है। तो आप क्या पा रहे हैं कि जो अंग्रेजी है ऑब्जेक्ट, या जो अंग्रेजी के रूप में कोई एडजेक्टिव है, अगर वो पहले आ गया और फिर बाद में सब्जेक्ट आ रहा है, तो ऐसे में हम यहाँ इट का प्रयोग करेंगे, तो इट इज, ठीक है। अब आसान है, it is easy to read, it is easy to read English, it is easy to read English, ठीक है। यहाँ देखिए, तैरना एक कला है, कौन एक कला है, तो तैरना सब्जेक्ट मिल गया। इसके जो तैरना है इसके पहले न तो कोई एडजेक्टिव है और न तो ऑब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ इट का प्रयोग नहीं होगा। यहाँ कौन एक कला है, तैरना, तो आप लिख देंगे to swim is an art, ठीक है। एक एक सेंटेंस हम लोग निगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव, निगेटिव देख ले रहे हैं। वर्षा नहीं हो रही है, वर्षा चूंकि ऋतु है, मौसम है, वर्षा के लिए इट का प्रयोग होगा। इट इज, अब जब नहीं होता है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद आप नॉट लगा देते हैं। It is not raining, raining माने, रेन माने होता है वर्षा या वर्षा होना, इट इज नॉट रेनिंग, ठीक है। क्या वर्षा हो रही, जब भी क्या पहले होता है तो क्या की अंग्रेजी हम व्हाट नहीं लगाते हैं, बल्कि जो हेल्पिंग वर्ब होता है उसी को हम पहले लगा देते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ इज लगेगा, तो इज इट, ठीक है। इज माने क्या भी हो गया, है भी हो गया, तो is it raining, it is raining. वर्षा क्यों हो रही है, जब भी इंट्रोगेटिव वर्ड कब, कहाँ, कैसे, क्यों, कितना, किधर, इंट्रोगेटिव वर्ड। हाँ एक चीज और ध्यान दीजिए, इसके बाद जो हम लोग पढ़ेंगे डब्ल्यू एच फैमिली पढ़ेंगे। तो जब इंट्रोगेटिव वर्ड बीच में होता है तो उसकी अंग्रेजी हम सबसे पहले लिखते हैं, यानी कि व्हाई। अब है की अंग्रेजी यानी कि हेल्पिंग वर्ब इज, और इट का प्रयोग तो होगा ही होगा। Why is it raining, why is it raining, इंट्रोगेटिव मार्क, ठीक है। वर्षा कहाँ नहीं हो रही है, यानी कि कहाँ, तो वेयर सबसे पहले आ जाएगा, वेयर। अब है का अंग्रेजी इज, और फिर इट और नॉट हम यहाँ लगाते हैं, ठीक है। Where is it not raining, raining, ठीक है। तो इस तरह से इट का एक कंप्लीट सेशन पूरा हुआ, एक कंप्लीट video पूरा हुआ, और उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं डब्ल्यू एच फैमिली के साथ नेक्स्ट video में। Thank you.